दोस्तों अगर आप एक अकाउंटेंट हो, आप अकाउंट्स की अच्छी नॉलेज रखते हो, आप किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिकल अकाउंटिंग मेंटेन भी करते हो, लेकिन दोस्तों जब बात आती है भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के साथ साथ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम करने की, तब आपको थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों अगर आप अकाउंट्स की लाइन में अपने इस करियर में और ज़्यादा ग्रो करना चाहते हो तो आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के साथ साथ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों जो सारी जो रिपोर्टें होती है वो हमें कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है जो नहीं दे पाता है, जो रिपोर्ट हमें हमारे अकॉर्डिंग चाहिए होती है, जो कोई चीज़ हमें हाइड भी करनी होती है, किसी चीज़ को हमें एक अलग से पार्ट बना के शो भी करना होता है, तो जो सारी रिपोर्टें होती हैं जो हम चाहते हैं वो हमें सॉफ्टवेयर प्रोवाइड नहीं कर पाता, तो हमें ज़रूरत पड़ती है यानी कि हमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का सहारा लेना पड़ता है। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, आप Tally सॉफ्टवेयर या बिजी सॉफ्टवेयर या कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के बारे में अच्छी जानकारी रखते हो तो आपको ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज भी होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप सारी जितना भी रिकॉर्ड होता है, हम जैसे कि हमारी बुक्स को फाइनलाइजेशन करते हैं तो हमें Trading Account बनाना पड़ता है, हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी तैयार करना पड़ता है और बैलेंस शीट भी हमें तैयार करनी पड़ती है। हालांकि दोस्तों ये सब कुछ सॉफ्टवेयर में ऑटोमेटिक मेंटेन हो जाता है, लेकिन हमें प्रॉपरली फाइनली टच देने के लिए जो हमें गवर्नमेंट का फॉर्मेट होता है प्रॉपर उस फॉर्मेट में सेट करने के लिए हमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किस तरीके से फॉर्मेटिंग करी जाती है, किस तरीके से हमें नाम वगैरह किस तरीके से डिजाइन करना सीखा जाता है, ये आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, अपने बिजनेस में अपने इस करियर में और ज़्यादा ग्रो करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। और आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये मालूम पड़ेगा भी जितना एक्सेल को आप हार्ड समझते हो उतना हार्ड है नहीं, एक्सेल आपके लिए कितना आसान काम कर देता है दोस्तों अकाउंट्स को मेंटेन करने में, ये आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर कर देना। और अभी तक आपने दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर Tally software, busy accounting software की प्रैक्टिकल और नॉलेजेबल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों हमने ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन करके रखा हुआ है, हमने कोई भी इस सॉफ्टवेयर में वर्किंग नहीं करी है और हमारे पास कुछ ये मैनुअली रिकॉर्ड भी है जिसको हमें एक्सेल में हम इसको किस तरीके से फॉर्मेट करेंगे, यानी कि इसका डिज़ाइन हम किस तरीके से तैयार करते हैं, हम वो आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों हम एक्सेल की जो सीरीज हमने शुरू करी है, इस सीरीज में हमें जो अकाउंट से रिलेटेड जो एक्सेल में वर्क किए जाते हैं केवल हम उसी पे ही बात करेंगे, यानी कि उसी के वीडियो आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे। और दोस्तों हम जो शुरुआत करने जा रहे हैं वो बिल्कुल जीरो लेवल से शुरुआत करने जा रहे हैं। हम यही मान के चल रहे हैं भी आज हम कोई भी स्टूडेंट है, आज पहली बार उसने एक्सेल की शक्ल देखी है, तो वो स्टूडेंट एक्सेल में किस तरीके से काम करना सीखेगा।
क्योंकि दोस्तों जो स्टूडेंट, जिस स्टूडेंट को एक्सेल आता है तो वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी आज का लगेगा, लेकिन ये नए स्टूडेंट के लिए एक वीडियो है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, हमें फाइनल टच के लिए हमें इस तरीके का Trading Account बनाना पड़ता है। हमने एक मैनुअली एक, एक सिंपल पेज पे हमने एक पेन के थ्रू एक ये Trading Account है, इस तरीके का फॉर्मेट हमने तैयार किया है। हम इसी को एक्सेल में अगर हमें तैयार करने के लिए बोला जाए तो हम किस तरीके से तैयार करते हैं। और दोस्तों ये आपको फाइनली टच में एक्सेल में ही फाइनली डाटा तैयार करना पड़ता है। तो दोस्तों जैसे कि हमने सबसे पहले लिखा हुआ है कंपनी का नेम। तो दोस्तों जैसा कि हम Tally सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग मेंटेन कर लेते हैं, अब जैसे ये आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो Trading Account आपको दिख रहा है, अब आपको सॉफ्टवेयर में इस तरीके से दिख रहा है, लेकिन हमें फाइनली जो टच देना होता है वो इस तरीके से तैयार करके देना होता है। तो हम इसका जो सारा अब हमें एक्सेल का लेना ही पड़ेगा दोस्तों। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग हमें कंपनी का नाम ऊपर लिखना पड़ेगा। तो कंपनी का नाम लिखने के लिए दोस्तों अभी आप यहाँ पर जो देख रहे हो, आपको कुछ यहाँ पर ए बी सी डी इस तरीके की आपको कॉलम नजर आएंगे और साइड में आपको वन टू थ्री ये आपको, इसको हम बोलते हैं रो। और जो ए एक कॉलम और एक रो से जो डाटा तैयार होता है, जो बनता है, उसको हम बोलते हैं सेल। सेल यानी कि जैसे कि अब ये आप जो देख रहे हो ब्लैंक जगह, ये एक सेल कहलाती है जिसके अंदर हम डाटा टाइप करते हैं। अगर इस डाटा, इस सेल की अगर कोई रेंज बोला जाए, जैसे कि आप यहाँ पर देखो, जैसे हमारा कर्सर अभी यहाँ पर है, अब सी के कॉलम में है तो सी अब हमारा कॉलम कहलाएगा, और जो दो है ये यानी कि ये टू जो लिखा हुआ है ये हमारी अब रो संख्या। अब इसका जो अगर एड्रेस कोई पूछा जाए तो सी टू का एड्रेस दिया जाएगा, यानी कि सी कॉलम और दो नंबर है जो रो। तो ये आपको दोस्तों यहीं से सब कुछ पता चल जाएगा। अब जो भी आपका कॉलम और जो रो संख्या हाईलाइट है वो उसका एड्रेस होता है। जैसे कि ई अब कॉलम हो गया और फाइव इसकी रो होगी, तो इसका एड्रेस यही फाइव हो गया। दोस्तों हम बिल्कुल जीरो लेवल से शुरुआत कर रहे हैं। हम जो भी आपको यहाँ पे फंक्शन दिख रहे हैं, home, insert, page layout, formulas, data, review, view, सब के बारे में हम प्रैक्टिकली सीखेंगे दोस्तों, क्योंकि सभी फीचर्स का जो रूल रहता है एक्सेल के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है इन सभी फीचर्स का, क्योंकि सारे रिकॉर्ड हमें एक ही इस मेन्यू बार में नहीं मिलेगा, कुछ इंसर्ट में भी मिलेगा, कुछ पेज लेआउट में मिलता है, कुछ फॉर्मूला बार्स में मिलता है, कुछ डेटा में मिलेगा। तो हम शुरुआत बिल्कुल जीरो लेवल से कर रहे हैं। तो दोस्तों जो कि हमें पहले जो लिखने को बोला जा रहा है कंपनी का नेम। तो दोस्तों सबसे पहले एक बार हम नाम टाइप कर लेते हैं यहाँ पे कंपनी का नेम। अब कंपनी का नेम का मतलब आपकी कंपनी किस नाम से रजिस्टर्ड है। जैसे कि मैंने यहाँ पे Tally में जो रिकॉर्ड मेंटेन किया हुआ है, मेरी कंपनी का नाम है स्मार्ट इंटरप्राइजेस इलेवन। तो हम यहाँ पर जो नाम लिखेंगे स्मार्ट इंटरप्राइजेस इलेवन का, स्मार्ट इंटरप्राइजेस इलेवन, यानी कि अब ये हमारा कंपनी का नाम हो गया। दोस्तों आपको वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखते जाना है, आपको किस तरीके से फॉर्मेटिंग होगी वो सब कुछ हम धीरे धीरे सीखते जाना है। एक बार हम टाइप कर लेते हैं, उसके बाद हमें बोला जा रहा है ट्रेडिंग अकाउंट एंडेड ईयर इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस। तो ये नाम भी हम यहाँ पर लिखेंगे Trading account ended year 31 मार्च 2021। हम इसको एक बार सिंपल टाइप कर रहे हैं और उसके बाद दोस्तों आपको चार कॉलम की जरूरत पड़ेगी, जिसमें पहला नाम लिखेंगे पर्टिकुलर, उसके बाद में अमाउंट, फिर पर्टिकुलर और फिर अमाउंट। तो हमारे पास एक कॉलम आ गया, हम इसके अंदर यहाँ पे नाम लिख लेते हैं, एक जगह हम छोड़ देते हैं पर्टिकुलर्स, और उसके बाद में सेकंड बी कॉलम में हम लिखेंगे अमाउंट, फिर हम पर्टिकुलर लिखेंगे और फिर अमाउंट लिखेंगे। तो दोस्तों आप देखो जो भी हमने यहाँ पर लिखा था, यहाँ पर आपको अलग अलग नजर आ रहा है, पर्टिकुलर अलग कॉलम में दिख रहा है, अमाउंट अलग कॉलम में दिख रही है, फिर पर्टिकुलर अलग कॉलम में और अमाउंट अलग कॉलम में है। लेकिन एक्सेल में जब भी हमने टाइप किया ये सारा मिक्स हो गया, पता नहीं चल रहा भी पर्टिकुलर कहाँ लिखा हुआ है, अमाउंट कहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसका हमें स्पेस बनाने के लिए दोस्तों हमें इसका विड्थ है तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। विड्थ को कम या ज़्यादा करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर ए और बीच के अंदर यहाँ पर जो आपको ये लाइन दिख रही है, तो जैसे ही हम कर्सर इस लाइन के ऊपर लेके आएंगे तो एक प्लस का निशान ऑटोमेटिक बन जाएगा। अब जैसे कि देख रहे हो, अब यहाँ पर ये प्लस का निशान बन गया, तो हम यहाँ पे इसको ड्रैग करके थोड़ा सा आगे खींच देते हैं जितनी हमें जरूरत होगी। आप देख रहे हो पर्टिकुलर के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस निकल के आ गया है। इसी तरीके से हम बी कॉलम को भी आगे करेंगे, इसी तरीके से सी को भी करेंगे और इस तरीके से हम डी को भी करेंगे। तो आप देख रहे हो जैसे भी हमने इसको स्पेस की जो विड्थ करी है, सब जो अलग अलग नाम हमें दिखने शुरू हो गए हैं, यानी कि मैनुअली रूप से इसका स्पेस यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो उसके बाद हमें यहाँ पे नाम लिखेंगे ओपनिंग स्टॉक, फिर हमें परचेज लिखना है, फिर यहाँ पे लेस परचेज रिटर्न, फिर डेबिट नोट, डायरेक्ट एक्सपेंसेस और ग्रॉस प्रॉफिट। तो ये एक बार हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। हम यहाँ पे लिखें सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, उसके बाद में परचेज रहेगा, उसके बाद में हम यहाँ पे लिखेंगे लेस परचेज रिटर्न, या अगर कोई परचेज रिटर्न हुई है तो, और उसके बाद फिर हमारा रहेगा कोई डेबिट नोट अगर हमें मिला है तो, और उसके बाद में कोई डायरेक्ट एक्सपेंसेस जैसे कोई लेबर वगैरह है, कोई फ्रेट वगैरह है, तो किसी भी टाइप का अगर कोई डायरेक्ट एक्सपेंसेस आपका लगा हुआ है। और उसके बाद में हम लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट। तो ये हमने इस पर्टिकुलर में लिख दिया और उसके बाद में साइड में हम लिखेंगे यहाँ पे सेल, उसके बाद में हमारी रहेगी लेस सेल रिटर्न, अगर कोई माल वापसी हुआ है तो सेल रिटर्न हम लिखेंगे। उसके बाद में अगर किसी टाइप का हमें कोई क्रेडिट नोट अगर मिला हुआ है, और उसके बाद में क्लोजिंग स्टॉक।
तो दोस्तों ये हमने यहाँ पे इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ये जो डाटा हमने तैयार कर लिया है। और अब इसकी हमें डिजाइनिंग तैयार करनी है। जैसे इस तरीके से हमने यहाँ पर पेन के थ्रू जो बॉर्डर इस पे बनाया हुआ है, तो इसका बॉर्डर हम किस तरीके से बनाएंगे। तो दोस्तों बॉर्डर बनाने के लिए आपको सिंपल सबसे पहले अब आपको यहाँ पे एक टोटल का कॉलम भी आपको बनाना है। टोटल आप यहाँ पे लिखोगे और इसके बाद में इस पर्टिकुलर के नीचे भी टोटल लिखोगे, क्योंकि हमें इस कॉलम में इन सभी का टोटल चाहिए और यहाँ पर इन सभी का टोटल चाहिए। दोस्तों अब बारी आती है हमारे बॉर्डर लगाने की। तो बॉर्डर लगाने के लिए आपको दोस्तों क्या करना है, सिंपल सभी को चारों को आप सेलेक्ट कर लोगे, माउस का बटन लेफ्ट बटन आपको प्रेस करके रखना है और उसके बाद में ड्रैग करके जहाँ तक आपका ये फॉर्मेट तैयार हुआ है वहाँ तक आप इसको नीचे तक लेके आ सकते हो। और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इस तरीके का, तो इस पर आपको क्लिक करना है और जिसे हम क्लिक करेंगे तो इसके ऊपर आपको एक यहाँ पर मिलेगा थिंक बॉक्स, बॉक्स बॉर्डर का, ये वाला। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। तो जैसे आप इसको सिलेक्ट करोगे अब इसने इसके चारों तरफ है जो बॉर्डर लगा दिया है। अब हमें बीच के लिए बॉर्डर भी चाहिए तो हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे, इस पर हम क्लिक करेंगे, इसको भी यहाँ से ड्रैग करेंगे, इस पर भी क्लिक करेंगे। तो जैसे जैसे आप करते जाओगे उस तरीके से हमारा ये जो बॉर्डर है जो बनता जाएगा। जहाँ पर भी आप बॉर्डर लगाना चाहो, जहाँ तक लगाना चाहो वहाँ तक आप इसको खींच के ड्रैग कर लो और यहाँ से इसे प्रेस करते जाओ। तो आप देख रहे हो दोस्तों इस तरीके से हमारा जो बॉर्डर है तैयार हो जाता है। अब दोस्तों अब अगर आप इस तरीके से अगर आप बॉर्डर लगाओगे, ऑल बॉर्डर पर आप अगर आप क्लिक करोगे, इसमें एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा ऑल बॉर्डर का। तो दोस्तों ऑल बॉर्डर में क्या होगा, जैसे आप ऑल बॉर्डर पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो सभी जो लाइनें वो सारी इस तरीके से बॉर्डर में आ जाएगी। आप इस तरीके से भी ऑल बॉर्डर पे भी आप क्लिक करके लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पर अब इस तरीके से देखा जाए तो इन बीच के अंदर कहीं पर भी आपको इस तरीके की जो लाइन है जो नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ पर केवल एक ये अलग कॉलम है, ये अलग कॉलम है। अगर हमें इस तरीके से अगर कोई कॉलम बना होगा तो हमें ऑल बॉर्डर की जरूरत पड़ेगी। अब इसमें इस तरीके का ऐसा कुछ भी नहीं है तो हम यहाँ पर ऑल बॉर्डर को वापस हटा देंगे, कंट्रोल जेड करेंगे तो जो हमारी जस्ट लास्ट कमांड है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगी। तो दोस्तों अब बात बात आती है हमारे इसके नाम, जो ऊपर हमने जो नाम लिखा हुआ है यहाँ पे smart enterprises trading account ended year इकतीस मार्च 2021, इसकी डिजाइनिंग हमें किस तरीके से करनी है। हम ये चाहें भी ये जो नाम है स्मार्ट एंटरप्राइजेज का, कंपनी का जो नाम है वो जो हमारे यहाँ पर जो चार कॉलम जो बने हैं यहाँ तक, इन सभी के बिल्कुल सेंटर में आपको दिखे। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ए बी सी और डी के कॉलम को सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि हमारे चार ही कॉलम है, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, इससे ज़्यादा हमें कॉलम की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हम चाहे इन सभी के सेंटर में आए तो इन सभी को आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद में आपको इस होम मेन्यू में आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों क्या हो जाएगा, ये जो सारे ए बी सी डी और जो चारों के चारों कॉलम थे, तो जो सेल थी वो अब एक, एक ही सेल में कन्वर्ट हो गई है, यानी कि अब मर्ज हो चुकी है चारों सेल एक सेल के अंदर। आप कैसे पता चलेगा, यहाँ पर हम क्लिक कर रहे हैं दोस्तों, देखो तो आपको केवल बी सिलेक्टेड नजर आ रहा है, और हम स्मार्ट इंटरप्राइजेस पे क्लिक करें तो आपको ए बी सी डी चारों के चारों कॉलम आपको हाईलाइटेड यानी कि सिलेक्ट नजर आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये जो यहाँ पर ए बी सी डी और जो चारों की जो सेल है वो एक ही बन चुकी है, सभी को हमने मर्ज कर दिए है। इसके बाद हम यहाँ से इसका फॉन्ट का साइज भी हम यहाँ से बढ़ा सकते हैं। आपको फॉन्ट का साइज बढ़ाने के लिए दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप स्टेप टू स्टेप बढ़ाना चाहो तो आपको यहाँ पे इंक्रीज पे क्लिक करना पड़ेगा, या फिर आप अपने कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट के साथ अगर आप देना चाहो, यानी कि जितने नंबर के साथ आप देना चाहो 22, 24, 26 या इसके साथ में, तो यहाँ से भी आप दे सकते हो। अब मान लीजिए आपको 28 के साथ सेलेक्ट करना है तो आप 28 भी यहाँ पर दे सकते हो, तो दोनों में कोई फर्क नहीं है। यहाँ से हम स्टेप टू स्टेप बढ़ता जाएगा और यहाँ से पर्टिकुलर किसी अमाउंट यानी कि जो नंबरिंग देनी है, कितने नंबर के साथ आप फॉन्ट रखना चाहते हो वो सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में सेम इसी तरीके ये भी चाहिए जो अमाउंट हमने जो लिखा हुआ है Trading Account वाला, वो भी इन चारों कॉलम के बिल्कुल सेंटर में दिखे, तो इसको भी हम सेलेक्ट करेंगे और मर्ज एंड सेंटर पर क्लिक कर देंगे। तो अब ये नाम भी जो इस तरीके का बिल्कुल सेंटर में आएगा इन चारों कॉलम के बीच में। तो उसके बाद आप यहाँ से अगर आपको अलग टाइप में या इसको कलरफुल अगर आप देना चाहो तो यहाँ पर आपको कलर मिलते हैं। एक में आपको बिल्कुल बैकग्राउंड कलर मिलेगी और दूसरे में आप फॉन्ट के कलर है जो चेंज कर सकते हो। तो जैसे हमके बैकग्राउंड अगर चेंज करनी है तो आपको बैकग्राउंड में काफ़ी सारे कलर यहाँ पर मिलेंगे, जो कलर आप रखना चाहो वो कलर है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब जैसे कि हमने इसकी जो बैकग्राउंड है वो जो इसकी सेल की वो हमने चेंज कर दी है। अगर आप फॉन्ट के कलर भी चेंज करना चाहते हो तो आप नेक्स्ट आगे वाले इस फॉन्ट कलर पे अगर आप जाओगे तो आपको ये फॉन्ट कलर देखने को मिलेगा। अब फॉन्ट का कलर आपको क्या देना है उसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ से इसको रेड कर दिया है तो आपको यहाँ से जो नाम है वो रेड कलर में शो होगा। और उसके बाद अगर आप इसके साथ भी अगर आप बॉर्डर लगाना चाहो, इसको अलग बॉर्डर में रखना चाहिए अपने, तो इसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में से वही थिक बॉक्स बॉर्डर पर हम क्लिक कर देंगे, तो ये आपको एक अलग बॉर्डर में नजर आएगा। तो दोस्तों अगर आप स्पेस कम ज़्यादा चल रहा है, अमाउंट आपकी ज़्यादा पड़ी है, तो आप यहाँ से मैनुअली कम ज़्यादा और भी कर सकते हो। जैसे आप इसकी विड्थ बढ़ाते जाओगे तो सारा डाटा आपका यहाँ से विड्थ में हो जाएगा। हम इसके इसी तरीके से हम यहाँ से इसकी जो हमारे पास रो है, इस रो को भी हम मैनुअली यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसके भी हम चेंजिंग है जो कर सकते हैं। अब उसके बाद में यहाँ पर उस Trading Account का आप नाम लिख सकते हो, यानी कि किस टाइप का आप Trading Account बना रहे हो। अगर हम हमारे Tally सॉफ्टवेयर में देखें तो हमने एक गुड्स परचेज किया है, कंप्यूटर गुड्स परचेज जीएसटी 18% का, तो हम इसका Trading Account का नाम यहाँ पर दे सकते हैं हम कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी अठारह परसेंट Trading Account. और ये भी अगर हम चाहें बिल्कुल सेंटर में नज़र आए तो आपको सेम इसी तरीके से इसको सेलेक्ट कर लेना है और मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करें तो ये भी आपको बिल्कुल सेंटर में नज़र आएगा। तो अगर यहाँ से आप इसका फ़ॉन्ट का अगर स्टाइल अगर आप चेंज करना चाहो तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलग काफ़ी सारे, जब हम इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो हमें काफ़ी सारे फ़ॉन्ट के जो डिस्प्ले नज़र आएंगे। जैसे हम क्लिक करें तो काफ़ी सारे फ़ॉन्ट है जो हमें नज़र आ रहे हैं। तो जिस फ़ॉन्ट के अंदर आप इसका नाम रखना चाहो इस तरीके से हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसका अगर आपको साइज बढ़ाना है, फ़ॉन्ट चेंज, साइज चेंज करना है तो आप यहाँ से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने ये Trading Account का जो फॉर्मेट है वो हमने तैयार कर लिया है। अब बाहर बात आती है दोस्तों इसके अंदर फिगरें हैं जो, यानी कि हम जो अमाउंट लिखनी है वो किस तरीके से लिखते हैं। तो दोस्तों वो हमें सॉफ्टवेयर में हमने डाटा तैयार किया हुआ है, हमारा परचेज सेल सब कुछ मेंटेन है, तो हम उसको वहाँ से उठा के रख देंगे। अब जैसे कि जो हमारी वो परचेज है वो एक लाख और छः सौ सत्तर रुपये की है, तो उसका डाटा हमने परचेज में लिखेंगे, यानी कि इसके परचेज के बिल्कुल सामने। तो हम सौ सौ छः सौ सत्तर जो जिसको हमने इस पर अमाउंट हमने टाइप करी है one double zero six seven zero और पॉइंट डबल जीरो अगर हम लगाना चाहें और इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पे लास्ट में जो जीरो हमने लगाई थी वो यहाँ से गायब हो रही है। तो दोस्तों अगर आप लगाना चाहते हो भी सभी इस कॉलम में जो भी अमाउंट लिखी जाए सबके लास्ट में जीरो आनी चाहिए, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे। सेलेक्ट करने के बाद आप इस जनरल पे आओगे और इस ड्रॉप डाउन पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे आपको सेकंड ऑप्शन मिलेगा नंबर का। इस, इस नंबर पे हम क्लिक करेंगे तो जैसे हम इस नंबर पर क्लिक करेंगे तो इसके अब जो भी अमाउंट लिखी जाएगी वो ऑटोमेटिक है, जो जीरो के साथ है वही जीरो रहेगी। अगर इसके साथ में अगर कोई राउंड फिगर की अमाउंट है वो तो ऑटोमेटिक आपकी रह जाएगी। और उसके बाद में अब नेक्स्ट हम इस साइड में देखें सेल, तो जो सेल है हमारी वो सॉफ्टवेयर में आ रही है इकसठ हज़ार नौ सौ तीस रुपये की। तो हमने इकसठ हज़ार नौ सौ तीस रुपये यहाँ पर टाइप किया है और जीरो के साथ अगर हम यूज़ करना चाहें तो इस पूरे कॉलम को हम सिलेक्ट कर लेंगे और वापस हम जनरल पे जाने के बाद नंबर पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर भी जीरो नज़र अब आ जाएगा, ऑटोमेटिक ही लग जाए जीरो। और उसके बाद में इसमें किसी तरीके का कोई खर्चा नहीं है, कोई क्रेडिट नोट नहीं है, कोई डेबिट नोट नहीं है। और उसके बाद में क्लोजिंग जो स्टॉक आपके पास बचा वो छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस रुपये का आ रहा है, तो आप ये क्लोजिंग स्टॉक में छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस रुपये हमने लिख दिए। तो दोस्तों अब हमें ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है। तो दोस्तों ग्रॉस प्रॉफिट हमें जो हमारा सॉफ्टवेयर में आ रहा है, अब ये हमें यहाँ से नहीं लिखना, ये हमें एक्सेल में हम सीखेंगे भी इसको फॉर्मूले के साथ किस तरीके से लाया जाए।
तो दोस्तों हम एक्सेल में चलते हैं। तो दोस्तों जो ग्रॉस प्रॉफिट आता है वो हमारा सेल प्लस क्लोजिंग स्टॉक, यानी कि अब ये जो साइड है ये इस साइड में से टोटल ये जो साइड है ये माइनस हो जाती है, यानी कि अब जो सेल और क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू वो प्लस होगी और उसमें जो परचेज है वो माइनस हो जाएगी, यानी कि घट जाएगी। तो हमें ग्रॉस प्रॉफिट चाहिए इस कॉलम में, यानी कि ग्रॉस प्रॉफिट के आगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक सिंपल एक फॉर्मूला हम टाइप करेंगे और टाइप करने की भी ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल इक्वल का निशान दबाओगे अपने कीबोर्ड से, यानी कि बराबर का निशान आपको दबाना है। और उसके बाद में दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले हम इसका एक टोटल हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों टोटल लगाने के लिए हमारे पास तीन तरीके हैं, हम तीनों तरीकों का यूज़ करेंगे। पहला तरीका हम यूज़ करेंगे दोस्तों, इन सभी इसमें जो भी रकमें लिखी हुई है इसका टोटल अब यहाँ पर लगना चाहिए, यानी कि इस कॉलम में लगना चाहिए। तो हम इस तरीके से सभी को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में आपको दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑटो सम का। तो हम इस ऑटो सम पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ऑटो सम पर हमने क्लिक किया है तो आप देख रहे हो यहाँ पे एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ छप्पन का जो टोटल ऑटोमेटिक ही आ गया है। अब इसके दोस्तों फॉर्मूले की हम बात करें तो इसका जो फॉर्मूला, सही फॉर्मूला ये बनेगा पी बराबर सम डी सिक्स से लेके डी चौदह तक, यानी कि ये इसका जो फॉर्मूला वो ऑटोमेटिक ही टाइप हो गया। अगर आप इस ऑटो सम का यूज़ न करने के बजाय अगर आप ये फॉर्मूला टाइप करोगे तो भी आपके सामने ये जो टोटल है ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। हम लगा के देखते हैं, इक्वल का निशान हमने दबाया, बराबर सम, और उसके बाद में हमने शिफ्ट के साथ ये ब्रैकेट चालू किया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर रेंज देखनी है। रेंज का मतलब हो गया दोस्तों आप कौन से कॉलम का टोटल लगा रहे हो और कहाँ से लेके कहाँ तक का लगाना है। अब आप देख रहे हो हमारे पास जो रो संख्या है वो छः है, यानी कि छः से लेके और हमारे पास चौदह तक। हालांकि आपके पास इसमें कोई फिगर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, जो फिगरें आएगी वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगी इसके साथ में, यानी कि हमें डी सिक्स के साथ में डी चौदह तक का टोटल इस कॉलम में जो भी रहेगा वो सारा का सारा टोटल यहाँ पर आ जाना चाहिए। तो बराबर सम, उसके बाद में टाइप करेंगे डी सिक्स। जैसे हम डी सिक्स टाइप करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद में शिफ्ट के बाद आपको इस तरीके का निशान लगाना है सेमीकोलन का, और उसके बाद में डी चौदह। तो दोस्तों इस तरीके से हम निशान लगाएंगे और आपको दिखाता हूँ इस तरीके का हमने यहाँ पे फॉर्मूला जो टाइप किया है बराबर सम डी सिक्स से लेकर डी चौदह तक, और हम इस फॉर्मूले को लगाने के बाद इंटर प्रेस करेंगे तो हम इस तरीके का जो अमाउंट है वो ऑटोमेटिक ही आपको लग जाएगा, इसका जो टोटल है। तो अब हमें इसका जो ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है तो वो ग्रॉस प्रॉफिट हम इस अमाउंट में से ये जो वैल्यू है परचेज की वैल्यू है उसको माइनस करना है। तो आपको सिंपल इक्वल का निशान दबाना है, यानी कि बराबर का निशान आपको दबाना है, और उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ से इसका रेंज दे सकते हो। रेंज का मतलब अब डी तो इसका कॉलम हो जाएगा, अब जैसे यहाँ पे इसमें ऑटोमेटिक आ जाएगा इक्वल निशान, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे डी पंद्रह, डी पंद्रह का मतलब यानी कि डी तो आपका है कॉलम, और इसकी अगर बात करें रो संख्या की तो ये पंद्रह नंबर जो है ये इसकी रो है, यानी कि डी पंद्रह इसका एड्रेस बन गया इस सेल का। तो डी पंद्रह, अब इसमें से हमें माइनस करना है तो माइनस का निशान दबाएंगे और उसके बाद में हमें इस परचेज की जो वैल्यू है इसको माइनस करना है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसका भी एड्रेस छपेगा बी एट का। अब बी एट कहाँ से आया, अब यहाँ पे देख रहे हो बी तो ये कॉलम आ रहा है और आठ नंबर है इसकी जो रो संख्या है, यानी कि अब बी एट इसका एड्रेस बन गया। और हम इंटर प्रेस करेंगे तो अब इसका जो ग्रोस प्रॉफिट है वो यहाँ से ऑटोमेटिक ही आ जाएगा सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छियासी का। अगर हम सॉफ्टवेयर में देखें तो ये सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छियासी रुपये ये भी आपको यहाँ पर ही नज़र आ रहा है। और अब इसका हम टोटल लगाएंगे तो दोस्तों टोटल के अंदर हम चाहें भी इस कॉलम का टोटल है जो यहाँ पर आ जाना चाहिए, तो सेम वही तरीका हम टाइप भी कर सकते हैं या फिर हम इसको यहाँ से ड्रैग करके और यहाँ तक सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ तक हमें टोटल चाहिए, और उसके बाद में वापस हम इसी ऑटो सम पर क्लिक करेंगे। ऑटो सम पर क्लिक करेंगे तो ये टोटल है जो अब ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब ये दो दोनों साइडों के जो Trading Account का जो टोटल है वो हमारा बराबर हो गया है। दोस्तों अब ऑटोमेटिक लगाने का बेनिफिट हमें अभी ये मिलेगा। अब मान लीजिए अब आपकी कोई भी अमाउंट है, परचेज में से, सेल में से या क्लोजिंग स्टॉक में, इन तीनों में से कोई अमाउंट पर आपकी गलती से चेंज हो जाती है तो आपका जो टोटल है ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा और उसके साथ के साथ ये जो ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा है आपको ये भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। यानी कि अगर हमने कोई गलती से लिखने में अगर कोई गलती कर दी है तो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। अब जैसे कि मान लिया आपके पास जो टर्न और जो सेल आ रही है आपके पास में वो इकसठ हज़ार नौ सौ तीस रुपये की है, लेकिन आपने गलती से यहाँ पे लिखते वक्त आपने टाइप कर दिया इक्यानवे हज़ार छः सौ तीस का। क्लेरिकल मिस्टेक के कारण ये अमाउंट है जो गलत टाइप होगी। तो दोस्तों जैसे ही गलत टाइप होगी आप यहाँ पर देख रहे हो इसका जो टोटल है वो भी ऑटोमेटिक चेंज हो गया है। अब हमारी जो सॉफ्टवेयर में टोटल आ रहा है इसका Trading Account का वो एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ छप्पन रुपये का आ रहा है। अगर आप एक्सेल में देखोगे तो इसका जो टोटल है वो आपका एक लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ छप्पन आ रहा है। तो यानी कि ये डिफरेंस आपको यहाँ से पता चल जाएगा। और उसके बाद में इसका जो सीधा इफेक्ट पड़ेगा वो ग्रोस प्रॉफिट पर पड़ेगा। अब ग्रोस प्रॉफिट आपके पास सत्तावन हज़ार दो सौ छियासी रुपये का है। अगर आप सॉफ्टवेयर की बात करें तो सॉफ्टवेयर में आपके पास अभी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छियासी का आ रहा है। तो इस तरीके से हम फॉर्मूला में गलतियां जो हमारी अगर हमने बाई मिस्टेक क्लरिकल मिस्टेक के कारण गलत टाइप अगर हमारे से एक्सेल में हो जाती है तो हमें इस फॉर्मूले से पता लग जाती है। अगर दोस्तों ये सारी अगर हमने सॉफ्टवेयर में से देख के मैनुअली रूप से टाइप करेंगे, अब मान लीजिए जैसे भी यहाँ पर कोई भी हम इसको कंट्रोल जेड के साथ इसके अमाउंट वापस हमने चेंज कर दी और इसका जो टोटल आ रहा है एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ छप्पन का, और ये हमने यहाँ पर मैनुअली टाइप कर दिया। अगर अब किसी कारणवश अगर यहाँ से अगर कोई अमाउंट चेंज हो भी जाती है तो अब आपके इस टोटल के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, क्योंकि ये आपने मैनुअली लिखा है। अगर ये अगर हमारा फॉर्मूले के साथ अगर लगा होता तो यहाँ पर ऑटो चेंज है जो ऑटोमेटिक ही हो जाएगा। हम कंट्रोल जेड के साथ वापस करते हैं और वापस फिर हम, अच्छा दोस्तों हमें एक बात और पता होना चाहिए भी अब यहाँ पर जो अमाउंट आई है ये फॉर्मूले के साथ आई है या हमने मैनुअल टाइप करी है, कैसे पता चलेगा। अब जैसे दोस्तों आपको ये रकम आ रही है छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस और वैसे सेम रकम आपको ये भी नज़र आ रही है, लेकिन अब आपको ये बात पता होना चाहिए भी कौन सा फिगर है जो फॉर्मूले के साथ आया और कौन सा हमने हाथ से टाइप किया हुआ है। तो दोस्तों इसको देखने के लिए अगर आप इस अमाउंट पे क्लिक करोगे यहाँ पर और इसको क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे इस अमाउंट में, तो यहाँ पर भी आपको छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस रुपये की अमाउंट ही नज़र आ रही है और यहाँ पर भी आपको इस, इस कॉलम में भी छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस, यानी कि ये जो फिगर है ये इस दोनों की जो बिल्कुल मैच हो रही है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर तो आपको नज़र आएगा एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ छप्पन का, और यहाँ पर अगर आप फॉर्मूले बार में देखोगे तो यहाँ पर आपको ये फॉर्मूला नज़र आएगा, यानी कि अब दोनों में काफ़ी ज़्यादा आप देख रहे हो डिफरेंस हो गया है इसके को इस अमाउंट में और यहाँ पर, यहाँ पर आपको अमाउंट दिख रही है, यहाँ पर आपको फॉर्मूला दिख रहा है, यानी कि ये जो अमाउंट लिखी है वो फॉर्मूले के साथ में आई है। अगर आप ये चीज़ देखोगे तो आप दोनों में अंदर आपको ये बिल्कुल सेम नज़र आएगा। आप यहाँ पे देख, यहाँ पर छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस है तो यहाँ पर भी छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस और फॉर्मूला बार में भी आपको छियासठ हज़ार तीन सौ छब्बीस की अमाउंट ही शो रही है, यानी कि अब ये जो अमाउंट है वो हमने हाथ से लिखी है, ये किसी फॉर्मूले के साथ नहीं आई है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमें बिल्कुल सिंपल तरीके से एक्सेल में हम किस तरीके से डिजाइन कर रहे हैं ये हमने सीखा है, बिल्कुल एक सिंपल सा फॉर्मूला हमने लगाना सीखा है। तो दोस्तों हम इसी तरीके से जो नेक्स्ट वीडियो हमारा आएगा उसमें हम इस तरीके से जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद में हमारी जो बैलेंस शीट बनती है वो किस तरीके से एक्सेल में हम डिजाइन करते हैं और किस तरीके से हम एक सेल को दूसरे सेल के साथ लिंक करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से अगर कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अभी तक आपने दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी अभी कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।